सनातन धर्म में अमवस्या तिती का विशेश मेहत्व होता है अगहन मास के कृष्ण पक्ष की अमवस्या तिती को मार्कशीश अमवस्या के नाम से जाना जाता है मार्कशीश अमवस्या काफी शुब होती है इस अमवस्या के दिन पित्रों की शांती के लिए स्नान दान करने वाले लोगों को काफी शुपफल प्राप्त होता है इसके साथ ही इस दिन दान करने का भी विशेश महत्व है माकशीश अमवस्या तिती पर तेवी लक्षमी की पूजा करना काफी फलदाई माना जाता है वहीं माकशीश अमवस्या इस साल 12 दिसंबर को मनाई जाएगी इस दिन पित्रों की नाराजगी दूर करने का या फिर राशी में पित्र दोष होने से मुक्ती पार्ण। महिना इस बार जो है मार्क शीश महिना की जो अमावाश्या है यह भॉमवती अमावाश्या बोल रही है इसमें घरती योग के साथ यह भॉमवती अमावाश्या माने गई है इसमें जो है इसनान और देव पित्रकाजे जो है यह बड़े महत्वपोन मने गए हैं इस दिन आप पितरों की पूजा कर सकते हैं, पितरों को पितरों के नाम से आप, दान और उस दिन पिसी तीर्थों में इसनान का बढ़ा मोँधन है, इसनान और दान का बहुत मोटम나 है इसमें और ये जैसे किसी के गर्ह में कुणदली में पित्रदोश है तो पित्रदोश की पूजा भी है अमावश्या की दिनुखरी दोना बड़ा कौशता है और एक भॉम होती है अमवाश्या यह बहुत दूपोन होगी इस बार दिनांक 12 दिसमबर 2023 को अमवाश्या मनाई जाएगी, यह भॉम होती है मवाश्या एक घरती योग के साथ यह भॉम होती है मवाशिया मनाई जाए गीam nic कैसे कि पित्र दोस है तो इसमे सिनान का शूब उर्थ सब्स मिनट से markings उत्राखन रिशिकेश से ईशा बिरोरिया लोकल एटीम के लिए